ऐसे हैं कि ये जे ही है कि तो थो दोस्तो क्या इंडिया अपना खुद का एक शोशिल मीडिया ब्लैट पॉर्म बना रहा है जी हां ऐसे कुछ सवाद उठाए जा ряд हैं क्योंकि हाल ही में पीयेम मोदी ने एक ट्वीट की यह जिसमें उन्होंने कहा है कि वो अपने सभी शोचल मीडिया प्लैटफरम्स को शोड़ देने का सोच रहे हैं और उन्होंने कहा है कि इसके उपर वो अपना अंतिव फैसा रवीवार तक ले लेंगे उनके ऐसा करने के उपर बहुत सारी अटकले लगाई जा रही है कुछ निउस चैनल्स और निउस सूस्ट का कहना है कि ऐसा हो सकता है कि इंडिया अपना खुद का शोचल मीडिया प्लैटफरम्स बनाने जा रहा हो और उसे स्पोर्ट करने के लिए प्रियम नरेंदर मोधी बाकी सब भी विदेशी प्लैटफॉर्म को शूड़ने जा रहे हो जहां प्राकुब टार दें कि इंडिया के पास कोई भी देश में बना हुआ सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म नहीं है और इसके साथ ही इंडिया के पास कोई भी लोकली बेल्ट सर्च एंजन भी नहीं है इससे पहले इंडिया की डिफेंस फोर्स जहां इंडिया की स्क्योर्टी इस्लाविश्मेंट ने ये इशू ठाया था कि इंडिया को सबी शोशल मीडिया डाटा वेस्टन कंट्रिस में मौझूद सर्वर्स में स्टोर किया जा रहा है और इंडिया में मौझूद सर्वर्स में ऐसा डाटा स्टोर नहीं किया जाता और बीच में खबरें ये भी आई थी कि इंडियन गुवर्मेंट ऐसा कमपनी सो कह सकती है कि वो अपना सारा डाटा इंडिया में ही स्टोर करें इंडिया का डाटा दूसरे देशों में स्टोर होने के साथ ऐसी कोई गरंटी नहीं मिलती कि उस डाटा का मिस यूज नहीं किया जा रहा है तो इसलिए एक इंडिया का खुद कव ऐसा प्लैटफर्म होना एक बहुत अच्छा कदम है जैसे कि आप सब जानते हैं कि चाइना ने भी ऐसे प्लैटफर्म अपते देश के शुरू किये हुए हैं और वो उनको ही स्पोर्ट करता है और वहां की गुवर्मेंट वेस्टन प्लैटफर्म को स्पोर्ट नहीं करती है जैसे कि आपने famous Huawei का case सुना होगा चाइना ने वहाँ पर Google की services को band किया हुआ है और वो Google का search engine भी इस्तिमाल नहीं करते वहाँ पर वो अपना खुद का search engine इस्तिमाल करते हैं इसके बाद चल रही trade war में Google ने भी Huawei को अपनी support देना बंद कर दिया है जिसके बाद अब चाइना की companies, smartphone companies अपना खुद का एक app store बनाने जा रही है जो कि एक बहुत बड़ा app store हो सकता है क्योंकि वहाँ की companies का user base अब बहुत बड़ा हो गया है अगर वो सभी companies इस app store को adopt करती है तो उनको बहुत ज़्यादा user base मिल जाएगा और इसके साथ ही चाइना की ऐसी policy है कि वो अपने खुद की companies को ही support करता है अगर चाइना जैसे ही कदमों पर चले और अपने इंडिया की companies को ही support करे तो वो दिन दूर नहीं है कि इंडिया इस sector में भी अपनी बड़त बना लेगा और western countries को पीशे शोड़ देगा क्योंकि इंडिया के पास बहुत बड़ी population है और अगर खुद हम अपने systems को support करें तो इंडिया कहां का कहां पहुंच सकता है तो दोस्तो आज कि इस वीडियो में इतना ही प्लीस like, share and subscribe अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जूँ लाइक और share करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जै हिंद बंदे मात्रम